Question 2. Find the square root of each of the following up to two places of decimals. तो यह जो question दिया है, question पहले है 5, उसकी बाद है 7, 2, 0, 8, 6. तो next है 85.3 तो हमें two places तक find करना है. तो two places तक जब हम find करेंगे, तो हमें क्या होना चाहिए यह जो decimal point है, decimal point के बाद 3 प्यार हमें चाहिए. तो जिसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो हम ऐसे 3, 0, मतलब 3 प्यार ऐसे बनाएंगे. इसमें तो एक प्यार है, तो हम 0 लगा के 3 प्यार बनाएंगे, ऐसे. तो यह 3 प्यार क्यों लगाता है, इसका main reason यह है, अगर इसका हम result find करेंगे, तो result कैसे आएगा? इसका result आएगा 2.236 ऐसे number रहेगा, मतलब यह irrational number है, 236 इसके बाद और एक number आएगा, और एक और एक ऐसे आएगा. लेकिन हमें क्या करना है, 2 decimal plus तक find करना है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, 2 point से round off करेंगे, यह जो 3 है, इससे round off करेंगे, मतलब यह जो 100 plus है, इसमें हम क्या करेंगे, round off करेंगे. तो round off करने के बाद हमें इसको result क्या मिलेगा, यह जो 3 है, 3 की बाद का value 6 है, तो यह 5 से जादा है, तो 5 और 5 से जादा जब होगा, हम आगे की number में 1 plus करके, यह पीछे का जो part है, उसको लिखना चोड़ेंगे, मतलब 2, 4 होगा. तो एसे करना पड़ेगा, तो एसे करने में यही सभी number में हमें irrational number में मिलेगा, मतलब decimal point के बाद number खतम नहीं होगा, तो इसलिए हम 3 digit तक find करेंगे, और दूसरा digit को round off करेंगे एसे, तो तभी हमें 2 digit और 2 places तक मिलेगा decimal point, तो एसे हमें करना पड़ेगा, तो इसलिए हम 3 प जिसमें होगा, उसमें 0 नहीं add करेंगे, जिसमें नहीं होगा, उसमें हम से 0 पाइड करेंगे, कुशन 2 यह 5 दिया है, तो इसका solution हम ऐसे करेंगे, 5, 5 के बाद decimal point लगाएंगे, और इसके बाद three pair, 0 लगाएंगे, यह एक pair होगे, यह दूसरा, यह तिसरा, क्यूंकि इसका value इसका value 5 की बड़ाबर है तो अभी हम इसका square root find करेंगे तो फोर के यह जो 5 है 5 के लिए रिवाइद करेंगे एधर 2 राखेंगे तो इधर भी 2 राखेंगे डिवाइसर और कुईटन दोनों में सेम होना चाहिए तो value आएगा 4 तो next क्या होगा इसको जब सास्टे करेंगे 1 कि बाद का प्यार निचे लाएंगे यह decimal point हमें उपपर लिखना पड़ेगा अभी 100 के लिए हमें डिवाइद करना है तो इन दोनों को add करेंगे तो 4 आएगा value तो निचे हम यह जो 0 है जिरो का pair इसको लाएंगे अभी हमें decimal point के बाद एक digit मिला है अभी हमें दू डिजित और find करना है तो जब हम इसको अभी next क्या करेंगे इन दोनों को add करेंगे मतलब 42 प्लास 2 करेंगे 42 प्लास 2 करने से कितना आएगा 44 एगा इधर 44 लिखेंके 44 इधर भी ठीटेंगे इन यह 3 से इस फिल्व को माल्टिप्लाइ करेंगे तो विल्व आएगा 1329 मतलब हम एसे फिल्व देना परेगा जिससे यह नंबर प्रॉस नहीं होना चाहिए इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए और इसकी नस्डिक का नंबर होना चाहिए इसकी सब्स्ट्रेक होगा तो 7 आएगा तो इसमें रहेगा 55 से 3 सब्स्ट्रेक बने के बाद विल्व आएगा 2 अभी हम इन 0 को इधर लाएंगे नेक्स यह जो 443 है 443 इसके साथ हम इस 3 को एड करेंगे तो नेक्स क्या बनेगा 4 4 6 बनेगा तो इधर लिखेंगे 4 4 6 इधर एक फेलो रखेंगे वही फेलो इधर भी रखेंगे तो अभी हमें कौन्चा वेलो देना परेगा अभी हमें अगर इधर 7 देंगे और इधर भी 7 रखेंगे तो वेलो कितना आएगा 26796 आएगा और इनको जोग हम सब्स्टेक करेंगे तो वेलो आएगा 304 आएगा तो यह बनेगा एक रिमेंदर मतलब इसको हम फीर से और 2.237 एक इरिशनल नमबर है यह खटम नहीं होगा ऐसे हो जाएगा इंक्रीज हो के जाएगा तो इसको हम कैसे तो टू प्लेस तक लिखना है तो हम इसको एसे लिख सकते हैं 2.2 यह जो इसकी बात का नमबर है तो यह 7 नहीं होगा यह 6 होगा तो 6 देने से यह तो यह 6 रहेगा तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा यह जो 6 को हटा के इस पार्ट को हटा देना पड़ेगा और यह जो 2 3 है 3 को रांड ओफ करेंगे तो कितना एगा 4 आएगा क्योंकि 3 की बात की जो नमबर है यह 5 और 5 से जाधा है अगर 5 होगा तब हम इधर 1 एड कर सकत करेंगे सिफ एसे लिखेंगे मानलो 2.234 वा तो हम इसका रांड ओफ करके कैसे लिखेंगे 2.23 लिखेंगे ऐसा होगा असका अंसार तो अभी हमें यह जो वेलू है यह decimal point की बात दो डिजिर हमें मिल गया मतलब 2 places हो गया है तो हम इसका solution लिखेंगे therefore root over 5 का जो 2 places का वेलू हमें फांड करने के लिए question में दिया है उसका solution होगा 2.236 और नीचे लिखेंगे इसका round up करके 2.24 ऐसे लिखेंगे अगर हम चाहे तो इसको direct एसे भी लिख सकते है root over 5 equal to 2.24 ऐसे भी लिख सकते है इसको भी हम चाहे तो एसे भी लिख सकते है नहीं तो ऐसे लिखकर next ऐसे भ अब फाइंट करना है तो 72 decimal point की बाद है 86 decimal point की बाद एक pair है हम और दो pair join करेंगे तो 00 join करना से हो जाएगा यह दो pair बन गया है decimal point की बाद का जो पहले का जो number है इसको हम integral part बोलते है तो इसको हम प्यार करेंगे तो यह एक pair बनेगा तो इसको अभी करेंगे तो 8 8 जा अगर हम देंगे तो 8 8 जा कितना मिलेगा हमें 64 मिलेगा तो 64 72 से सबस्टेक करेंगे जभी सबस्टेक करेंगे तो यहां विलवाएगा 8 तो इस part को निचे लाना पड़ेगा 86 तो यह decimal point हमें उपड लिखना पड़ेगा नेक्स हम क्या करेंगे इन दोनों को एक करेंगे तो 16 आएगा 8 प्लास इग्वेल तो 16 इधर 5 देंगे इधर भी 5 देंगे तो 5 से 165 को जब महा माल्टिप्लाइ करेंगे 165 इंटो जब 5 करेंगे तो उसका टूटेल भी लोग कितना आएगा 825 आएगा मतलब 5 5 जब 25 का 5 केरी कितना होगा 2 हो आएगा and 5 इंटो 16 इग्वेल तो होगा 80 80 प्लास 2 इग्वेल तो 82 तो इधर हम वेलो राखेंगे लिखेंगे 825 इसको फिर से सबस्टेक करेंगे जब भी सबस्टेक करेंगे तो वेलो कितना आएगा यहां से 1 निकलेगा 6 निकलेगा तो next इस प्यार को इधर लाएंगे अभी हमें एक decimal point के बाद एक digit मिला next हम क्या करेंगे 165 यह 165 है 5 पिसाद इस 5 को हम क्या करेंगे add करेंगे तो कितना बहलो बनेगा 170 बनेगा 170 इधर लिखेंगे next 6100 के लिए हम क्या करेंगे बहलो डिवाइद करेंगे तो 703 इंटो 3 तो 3 3 9 3 इंटो 0 इंटो 7 इंटो 21 21 का 1 होगा केरी कितना होगा 2 होगा and 3 इंटो 1 इंटो 3 3 प्लास 2 इंटो 5 होगा तो हैलो आएगा 5 109 आएगा अभी हम इसको सबस्टे करेंगे फिर से जबी सबस्टे करेंगे 10 से यह 1 बनेगा यह तो 9 होगा next इसमें क्या जिरो इहां से 1 करेंगे तो यह क्या होगा 10 मनेगा 10 से 1 जब सबस्टे करेंगा तो यह कितना मनेगा 9 मतलब 991 तो इस प्यार को यह जो पीछे का प्यार है इसको फिर सी इधर लाएंगे next हम क्या करेंगे यह जो 1703 है उसकी साथ हम यह जो 3 है 3 हमने डिवाइट के जगा पर इसको एड करेंगे 21706 मिलेगा हमें 21706 को हम इधर लिखेंगे इसकी बात इधर 5 देंगे इधर भी 5 देंगे इससे यह जब मल्टिप्लाय होगा तो भेलू आएगा 85325 और इसका जो रिमेंडर मिलेगा जब सबस्टे करेंगे तो इधर 5 होगा यह कितना हो ना यह 99 से जब सबस्टे होने के बाद 7 आएगा यह 8 है इध से जब 5 सबस्टे होगा तो 3 आएगा यह कितना है 99 से वन सबस्टे होगा तो 3 यह रहेगा हम अगर चाहिए तो और भी निकाल जाकते है लेकिन हमें इतना निकालना नहीं चाहिए शिव हमें 2 दिजित तक ही मतलब डिसीमेल तक हमें तक हमें राउंड आफ करना है यह दूसरी प्लेस में जो भी डिजित है इसको हमें राउंड आफ करना है डियरफोर रूट अगर 7 2.86 इकूल तो हम लिख सकते है 8.535 तो इसको नेक्स हम यह तो इरसिनल नामबर है यह खतम नहीं होगा नेक्स हम क्या करेंगे इसक तो ठीकी बात जो भेलू है यह 5 और 5 से जाधा होने से हमें यहाँ 1 एड करके इसको नहीं लिख सकते है तो इसको हम लिखेंगे 4 तो यह बनेगा असका आंसर decimal point की बाद अगर हमें एक pair मिलेगा तो हमें एक ही decimal point की बाद digit मिलेगा हमें अगर दू डिजिट चाहिए तो हम और इसमें 0 का एक pair एड करके तो दू डिजिट तक जा सकते है और एक pair 0 हम इन्हें लगाएंगे तो decimal point की बाद हमें कितना मिलेगा 3 डिजिट मिलेगा तो हमें तक जाना है उसके बाद two digit को हमें क्या करना पड़ेगा round up करके इसका result find करना है पड़ेगा क्योंकि question में हमें two digit का ही up to two digit तक ही decimal point find करने के लिए दिया है तो हम इसको अभी divide करेंगे तो decimal point के बाद हमें यह 3 pair मिला मतलब 3 digit बने गा इधर और यह 1 pair decimal point के आगे में 1 pair होगा तो next हम क्या करेंगे 85 के लिए divide करेंगे अगर 9 9 times देगे तो कितना आएगा 81 आएगा तो इसको जब subscribe करेंगे तो इसमें 4 आएगा तो 32 को निचे लाना बड़ेगा यह decimal point तब हम उपड लिखेंगे जब दी decimal point की बात का यह number हम निचे लाएंगे बात की pair को हम जब निचे लाएंगे तो decimal point को उपड लिखना ज़रूरी है तो next इन दोनों को आद करेंगे तो 18 आएगा 9 plus 9 equal to 18 अगर हम 2 इधर देंगे अगर इधर 2 देंगे तो यह 2 और 1 1 8 2 into 2 जब करेंगे तो कितना आएगा 4 आएगा 2 into 18 equal to 36 यह आएगा फेलो मतलब हमें एजे भी माल्टिप्ला गर सकते है 1 8 2 2 2 2 4 2 16 का 6 करी 1 2 1 2 2 plus 3 1 equal to 3 बनेगा यह होगा उसका वेलो तो हम लिख सकते है 3 6 4 तो next इसको हम सबस्टेक करेंगे जब ही सबस्टेक करेंगे तो वेलो कितना आएगा इसमें 12 होगा 12 से 8 आएगा यह 2 रहेगा करी होगा तो 6 आएगा तो नीशे का यह प्यार हम नीचे लाए चाराया 2 2 को add करेंगे जब हम i2 को एड करेंगे तो वेलो आएगा 184 तो इधर लिख एगे 184 तो फाराना प्रार बाता होगा उसके प्यार कितना आएगा 5529 अ यसे आएगा तो इसको हम सबस्टेक करेंगे, सबस्टेक करने के बाद क्या आएगा, 1271 और यह जो प्यार नीचे हैगा, तो यह बनेगा result, तो next हमें इसके साथ यह 3 को एड करना परेगा, मतलब 1843 प्लास 3, तो जब एड करेंगे 1846 बनेगा, 1846 होगा, अभी हमें इस वेलू के लिए इधर एक टमपर इधर एक नमबर यह नम रहेगा, तो अगर हम 6 देंगे, इधर भी 6 राखेंगे, तो यह 6 से यह फिलू जब माल्टिप्लाइ होगा, तो भेलू आएगा, 110796 तो इसको जब हम सबस्टेक करेंगे, तो भेलू आएगा, तो अगर हम चाहे तो और भी निकाल सकते ह है, लेकिन इसका कोई जरूरत नहीं, हमें 3 दिजिक तक मिल गया है, यह जो 9.236 है, यह irrational नमबर होगा, तो हम 6 को हटा के 24 लिखेंगे, मतलब यह 3 को हमने round off किया, 9.24 यह आएगा उसका answer, तो हम इसको ऐसे लिख सकते है, therefore, root of our 85.32 equal to, हम क्या लिख सकते है, यह नमबर, 9.23 3.6, अगर इसमें हमें 3 दिजिक तक अगर क्वेशन में फाइन करने के लिए दिया होता तो हम क्या करते है, इसमें और एक प्यार 0, add कर लेते, तभी हमें कितना होता, इसमें 4 दिजिक मिल जाता, तो हम 3 दिजिक का जो नमबर है, उसको round off करते, यह हमें भिलो मिला 9.236, इ 1, 2, 6, 8, 1, इसमें यह एक प्यार है, यह एक प्यार है, दो प्यार से हमें क्या मिलेगा, लेकिन हमें कितना चाहिए, 3 जब मिलेगा, मतलब 0.123, ऐसे 3 जब होगा, तो हमें इस दिसमेल प्यार को हटा के, यहां क्या करेंगे, round off करेंगे, क्योंकि यह जो पहले यह जो होगा मतलब हटम नहीं होगा तो अभी हम क्या करेंगे और एक 0 और डिसिमल पॉइंट चाहिए तो इसमें दो जिद जिरो लगाएंगे और एक प्यार लगाएंगे एक प्यार लगाएंगे तो इसका सोलुशन बहुत ही जी होगा तो इसको हमें इसे सब्ट करेंगे 0.3681 और में एक प्यार जिरो लगाएंगे तो यह बन गया एक प्यार यह बन गया एक प्यार और यह बन गया एक प्यार तो अभी तीन प्यार है तो तीन देसिमल पॉइंट के बाद तीन डिजिट हमें इथर मिलेगा तो पहले हम जिरो को डिवाइट करेंगे यह जिरो को डिवाइ प्रोब्लेम नहीं यह 6 तैम देणे से 6 ते 9 तो इधर 6 तैम नहीं तो 36 प्रोब्लेम को जब सबस्टेक करेंगे तो 0 आहेगा कि किला 12 शाइगे Mirad viewer Our universe स्टेक करेंगे 20 आगए नँदों नंबना मजट को इसे जाधा हो जाएगा मतलब 12 मालस अब से स्मॉलस नामबर इधर 1 रखेंगे इधर 1 रखा इधर भी 1 टाइम दिया तो multiply करेंगे तो value 1 to 1 आएगा 1 to 1 is greater than 81 so ये divide नहीं हो पाएगा और एक साथ हम 2 pair नीचे नहीं ला सकते है मतलब 81 को अभी हमने नीचे लाया और ये जो पीछे का जो pair है 0 गा pair इसको एक साथ में नहीं ला सकते है एक साथ में ला सकते है लेकिन इसमें एक 0 देना पड़ेगा तो 0 नहीं देने से हम rule में जाएगे solve करेंगे तो अभी क्या करेंगे ये जो 81 है 81 को हम 0 टाइमस देंगे इधर कर 0 दिया तो इधर भी 0 होगा तो इधर कितना 0 आएगा ऐसे 0 आएगा वैसे 1 0 देने से कोई problem नहीं होगा तो sub step करेंगे तो 81 आएगा अभी हम इस 0 को नीचे ला सकता है ये जो pair है इस pair को हम अभी नीचे ला सकता है जब हमने इस pair को नीचे लाया तो value कितना होगा 80 100 हो गया next हम क्या करेंगे ये जो 120 है 120 को हम इधर रखेंगे क्योंकि 120 के साथ जब 0 एड करेंगे 120 प्लास 0 तो value हमें 120 ही मिलेगा तो 120 इधर रखेंगे next 81 के लिए हम divide करेंगे अगर मानलो हमने इधर 6 रखा इधर भी 6 दिया तो value कितना होगा तो 6 से 120 के 6 इधर 6 करेंगे तो 6 6 इधर 36 से 6 करेंगे 6 इंटो 0 इगल तो 0 0 प्लास 3 इगल तो 3 होगा and 6 इंटो 2 इगल तो 12 12 का 2 करेंगे 1 and 6 इंटो 1 इगल तो 6 plus 1 इगल तो 7 इसको लिखेंगे 7236 तो यिसको भी satu step करना परेगा जब भी some stuff करेंगे तो वेल्यो हैगा तो इसमें आएगा four केड़ी करेंगे तो यह nine होगा 9 से थी subscribe होने के बाद six आएगा एगीन इधर हो रहेगा 10 ए Dare वेलो रहेगा, इस वेलो को हम चाहें तो और भी नमबर निकल सकते हैं, मतलग यह खटम नहीं होगा, 0.606 ऐसे वेलो निकल के continue हो जाएगा, हो ही रहेगा, तो यह एरिसिनल नमबर है, तो यह खटम नहीं होगा, तो इसको हम क्या करेंगे, अभी यह जो 0 है, 0 में round off करेंगे, क्योंकि 2 places टक ही हमें fine करना है, तो जब भी हम इसको round off करेंगे, तो 0.6 यह जो 0 है, 0 की बाद का digit है, यह 5 से जादा है, तो 5 से जादा होने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जब previous number है, उससे हम 1 add करेंगे, 0 के साथ जब 1 add करेंगे, किया होगा, 6 1 होगा, यह ही होगा, round off करन के बाद, तो अभी हम ऐसे करके इसका पीछे का पार्ट इसको नहीं लिखने से ही इसका अंसर हो जाएगा, तो therefore, इसका solution ऐसे है, अगर root of our 0.3681 equal to, 0.3681 equal to, हम लिख सकते है, 0.606, ऐसे लिख सकते है, तो इसको next हम round off करेंगे, तो 0.61, तो यह बनेगा इसका answer, अगर हम चाहें, तो direct हम ऐसे भी लिख सकते है, 0.3681 equal to, 0.61, ऐसे भी हम चाहें, तो लिख सकते है, कोई problem नहीं है,